जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। जैसे कि हम लोग तिरुअनंतपुरम डिवीजन का JE departmental question paper solve कर रहे थे, जो कि आप लोग का 5 अक्टूबर 2021 को कंडक्ट हुआ था, जिसमें हम लोग लगभग सत्तर क्वेश्चन तक सॉल्व कर लिए थे। आज इकहत्तर नंबर क्वेश्चन से सॉल्व करेंगे। चलिए देखते हैं क्या क्वेश्चन में सब है। जैसे कि हम पहले भी बोले हैं, आप लोग रेडी हो जाइए अपना एग्जाम खुद देने के लिए। इससे आप लोग समझ जाएंगे कि आप लोग कितना क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स 71 क्वेश्चन में चलते हैं। When locomotive is detached from stabling of empty ICF rake at platform, in how many coaches must brake be applied? ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है कि आप, आप लोग का प्लेटफॉर्म में यार्ड में अगर एक आईसीएफ रैक देखिए स्टेबल होता है, जो कि आप लोग का लोकोमोटिव डिटैच हो जाता है, उसके बाद आप लोग का रैक टू स्टेबल होता है। तो इसमें पूछ रहा है कि in how many coaches must brake be applied. यहीं पर पूछ रहा है कि आप लोग का जो स्टेबल रैक रहेगा ये आप लोग का कितना कोच में ब्रेक लग के रहना चाहिए। तो जैसे कि हम लोग रेगुलर प्रैक्टिस में क्या करते हैं कि आप लोग का जैसे भी आप लोग का ऐसे तो हम लोग स्टेबल होने के बाद इसको रिलीज करते ही नहीं है। आप लोग का operating department C N W department देखते हैं, इंश्योर करते हैं कि आप लोग का प्रॉपरली स्कीड लगा है कि नहीं, या जहाँ पर चेन बांधने का भी सुविधा है चेन किया गया कि नहीं, आगे पीछे हैंड ब्रेक लगाया, लगाया गया कि नहीं, ये सब तो इंश्योर करते ही करते हैं। उसके बाद मिनिमम आप लोग का आगे पीछे से तीन तीन कोच में जैसे भी आप लोग का ब्रेक लग के रहना चाहिए, तब जाके ये गाड़ी आप लोग का कहीं भी रोल डाउन होगा नहीं। तो आप लोग का आंसर यहीं पर क्या होगा फ्रेंड, ऑप्शन सी के साथ चलिए। ये बहुत सेफ्टी मैटर रहता है, इसको बहुत ही आप लोग जो, जो भी फ्रेंड्स यार्ड में काम करें, स्टेशन में काम करें, उन लोग को ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए कि हमेशा आप लोग का जो भी रेक आके स्टेबल रहता है वो रेक को आप लोग प्रॉपरली सेफ्टी के साथ उसको यार्ड में स्टेबल रहने के लिए जो जो पैरामीटर्स है उसको आप लोग को यूज करना है, उसको <clears throat> आप लोग को इस्तेमाल करना है। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Special disability leave granted on accident on duty shall not exceed. ये देखिए जो स्पेशल डिसेबिलिटी जो आप लोग का लीव जो ग्रांट होता है जब भी एक्सीडेंट हो जाता है तो ये कितना पीरियड से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ महीने के हिसाब से दिया हुआ है, तो यहीं पर जो भी ऑप्शन दिया गया है लगभग ये रॉन्ग है। तो ऑप्शन आप लोग आ, ये चलिए डी के साथ चलिए ऑप्शन। तो यहीं पर आप लोग का जो स्पेशल डिसेबिलिटी आप लोग का जो रहता है वो आप लोग का ट्वेंटी फोर मंथ का शायद तो होता है। इसको आप लोग कमेंट्स में आप लोग लिख सकते हैं कितना होगा। ये आप लोग का सही आंसर ट्वेंटी फोर मंथ होगा, इसको भी कमेंट्स में आप लोग लिखिए।
The standard height of platform for BLC wagon, ये देखिए bogie low platform height container जो बीएलसी जिसमें कि आप लोग का कंटेनर सब लोड होता है, इसका पूछ रहा है स्टैंडर्ड हाइट पूछ रहा है, standard height of platform from rail level पूछ रहा है। इसका भी आप लोग क्या होगा फ्रेंड्स आंसर आप लोग दीजिए, कमेंट्स में दीजिए। इस सब जो टाइट टाइट क्वेश्चन है थोड़ा याद रखना है, तो इसमें आप लोग का क्या होगा आप लोग आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, which equipment are not charge when C three W D V is isolated in twin pipe system. ये देखिए ट्विन पाइप सिस्टम में C three type C three type जो डीवी होता है उसको अगर हम लोग क्या करेंगे तो यहीं पर पूछ रहा है कि आइसोलेट कर देंगे सी थ्री टाइप डब्ल्यू आप लोग का डीवी को, C three W type D V को अगर आइसोलेट कर देंगे तो कौन कौन सा इसमें इक्विपमेंट्स चार्ज नहीं होगा पूछ रहे हैं। कि जैसे कि हम लोग जानते हैं कि आप लोग जब भी डीवी को आइसोलेट कर देते हैं आप लोग का कंट्रोल रिजर्वर और आप लोग का जो ब्रेक सिलेंडर है वो चार्ज होता नहीं है। याद रखिए ये ऑप्शन आप लोग बी के साथ चलिए, आप लोग का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। जैसे कि आप लोग का टाइप्स ऑफ डीवी में जैसे कि आप लोग जानते हैं आप लोग का क्या क्या टाइप्स का डीवी यूज हो रहा है, जो भी कोचिंग डिपो में वॉशिंग लाइन में काम करते हैं उन लोगों को पता होगा। आप लोग का सी थ्री डब्ल्यू हो गया, आप लोग का के ई टाइप का हो गया, एस्कॉट के ई या ई के जो भी बोलते हैं आप लोग का ये हो गया टाइप डीवी। उसके बाद आप लोग का पी फोर ए जी ये हो गया, एक तो आप लोग का डीवी हो गया। तो ये अलग अलग टाइप का डीवी यूज होता है। तो जो भी डीवी यूज होता है उसमें आप लोग अगर आइसोलेट कर देंगे आप लोग का डीवी को, तो इसमें क्या होगा आप लोग का कंट्रोल रिजर्वर और ब्रेक सिलेंडर चार्ज होगा नहीं। ऑप्शन बी के साथ चलिए। What is the function of solenoid valve. ये देखिए सोलेनॉइड वाल्व और मैग्नेटिक वाल्व का क्या काम होता है, तो इसका काम होता है to control the entry of air pressure. ये देखिए जो एयर प्रेशर जो एंट्री होता है उसको कंट्रोल करता है, control the entry of air pressure. Next चलते हैं friends, slackless drawbar is used in which type of wagon. ये देखिए बीएलसी वागन में आप लोग का यूज होता है स्लैकलेस ड्रॉबार। जैसे भी इसमें सीबीसी भी यूज होता है और स्लैकलेस ड्रॉबार भी यूज होता है। जैसे कि पकड़ लीजिए ये आप लोग का हो गया बीएलसी रेक का आप लोग का ये वागन सब हो गया या कार हो गया, इसमें जो कार बोला जाता है, देखिए फाइव कार में एक यूनिट होता है और पांच वागन में आप लोग का होता है। तो आप लोग को थोड़ा समझा दे रहे हैं। ये देखिए ये एंड में आप लोग का सीबीसी रहेगा। तो ये हो गया आप लोग का ए कार हो गया, लास्ट एंडिंग में ए कार रहेगा और बीच में आप लोग का बी कार रहेगा, देख सकते हैं बी कार रहेगा। तो आप लोग का ए कार का एंड में और आप लोग का ये दोनों एंड में सीबीसी लगा हुआ रहेगा। और ये जो है आप लोग का एसएलडी है, एसएलडी बीच में जो लगा हुआ है ये सब आप लोग का एसएलडी है, स्लैकलेस ड्रॉबर है। और आप लोग का ए कार का एंड में आप लोग का सीबीसी लगा हुआ रहता है। तो आप लोग का बीएलसी रैक में, बीएलसी वागन में स्लैकलेस ड्रॉबर यूज होता है, याद रखिए। नेक्स्ट चलते हैं the periodicity of pest control in AC coaches. ये देखिए आप लोग का जो पेस्ट कंट्रोल करते हैं, आप लोग का ट्रेन में, कोच में, आप जो भी ये आप लोग कॉकरोच वगैरह रहते हैं उसको मारने के लिए पेस्ट कंट्रोल यूज किया जाता है। तो पेस्ट कंट्रोल जो यूज करेंगे तो एसी में, अगर एसी कोच में पेस्ट कंट्रोल करेंगे तो इसका पीरियोडिसिटी क्या रहता है, फिफ्टीन डेज। फिफ्टीन डेज के पंद्रह दिन के अंतराल में आप लोग का एसी कोच सब में जैसे भी पेस्ट कंट्रोल करना है उसी हिसाब से आप लोग का स्लीपर कोच में ये भी नोट डाउन कर सकते हैं प्लान। स्लीपर कोच में वो एक महीना, और आप लोग का जीएस कोच में, जीएस जो है जीएस कोच में आप लोग का हो जाएगा दो महीना। तो यही अंतराल में इसमें पेस्ट कंट्रोल किया जाता है, इसको भी याद रखिए, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आ रहा है बार बार। In case of brake binding on one wheel set what do you do first. यहीं पर पूछ रहा है कि आप लोग का ब्रेक बाइंडिंग एक व्हील सेट में आप लोग का ब्रेक बाइंडिंग हो गया है, मतलब एक एक्सेल में आप लोग का एक व्हील सेट में ब्रेक बाइंडिंग हो गया तो पहले क्या करेंगे। तो देखिए यहीं पर पहले क्या करेंगे आप लोग, तो यहीं पर आप लोग का ये करेंगे check the both brake calipers are jam. ये देखिए चेक कीजिए कि आप लोग का जो ब्रेक कैलिपर जाम है कि नहीं, बोथ ब्रेक कैलिपर को चेक कर लीजिए। उसके बाद check the dump valve of affected wheel. ये देखिए डंप वाल्व उसका अफेक्टेड जो व्हील का व्हील सेट का उसको आप लोग चेक कर लीजिए। जैसे कि चार डंप वाल्व रहता है तो जो व्हील सेट का डंप वाल्व है उसको चेक कर लीजिए। उसके बाद check the brake cylinder in operating condition. ये देखिए ऑपरेटिव कंडीशन में ब्रेक सिलेंडर होना चाहिए, तो एनी ऑफ the above हो जाएगा आप लोग का आंसर। इसमें से कोई भी आप लोग को करना पड़ेगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Radius of the flange at root of L H B wheel shall not be less than. ये देखिए यहीं पर लेस रूट रेडियस पूछ रहा है, तो आप लोग का पूछ रहा है कि radius of the flange, flange का रेडियस इसका रूट में आप लोग का एल एच बी व्हील के लिए किस कितने से आप लोग का कम नहीं होना चाहिए, ये आप लोग का थर्टीन एम एम से कम नहीं होना चाहिए।
What is the maximum permissible difference in buffer height between two CBC? दो सीबीसी के बीच में आप लोग का सीबीसी हाइट डिफरेंस या बफर हाइट डिफरेंस कितना आप लोग से पूछ रहा कि मैक्सिमम कितना आप लोग का डिफरेंस इसमें होना चाहिए। तो द मैक्सिमम परमिसिबल जो आप लोग का बफर हाइट डिफरेंस है 75 एम एम होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इससे ज़्यादा होने से वो वागन को डिटैच करना पड़ेगा या उसका जो भी आप लोग का <clears throat> उसके लिए करना पड़ता है, जैसे कि आप लोग का सीबीसी का नीचे सेंक प्लेट बेंड करके लगाना पड़ता है यार्ड वगैरह में गाड़ी को पास करने के लिए, तो जो भी साधन होगा उसको आप लोग को करना पड़ेगा, या तो आप लोग को वागन को डिटैच करना पड़ेगा। तो आप लोग का जैसे कि जानते हैं मैक्सिमम आप लोग का 1105 होता है, मैक्सिमम आप लोग का 1105 जो आप लोग का C B, C B C height होता है, और मिनिमम 1030 होता है। तो इसको अगर आप लोग माइनस कर देंगे तो आप लोग का 75 एम एम होगा, जो कि आप लोग का मैक्सिमम है। इससे ज़्यादा होने से आप लोग नेक्स्ट कार्रवाई जो है उसको करना पड़ेगा। If brake cylinder pipe pressure is below 0.6 bar the brake indicator shows. ये देखिए बार जो होता है प्रेशर का यूनिट होता है, जैसे केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर एक यूनिट होता है, ऐसे बार भी एक यूनिट होता है। तो यहीं पर पूछ रहा है कि ब्रेक सिलेंडर पाइप प्रेशर पूछ रहा है, यहीं पर ब्रेक सिलेंडर पाइप प्रेशर अगर 6 बार से अगर कम है तो ब्रेक इंडिकेटर क्या शो करेगा, ब्रेक इंडिकेटर आप लोग का ग्रीन शो करेगा। अगर 0.6 से अगर ज़्यादा है प्रेशर तो क्या आप लोग का शो करेगा, रेड शो करेगा। तो आप लोग ऑप्शन बी के साथ चले यहीं पर क्वेश्चन के अनुसार। During check of counter contour of knuckle the counter gauge must. ये देखिए आप लोग का जो हम लोग नकल चेक करते हैं सीबीसी में नकल क्लोज कंडीशन में रहता है, नकल जब भी क्लोज कंडीशन में रहता है तो न, नकल गेज आप लोग का काउंटर गेज लगा के हम लोग जो चेक करते हैं, नकल ख़राब है ना सीबीसी ख़राब है, तो इसके लिए आप लोग का पूछ रहा है during check counter of knuckle the counter gauge मत, जो कंटूर गेज मस्ट, ये बोला कि पास होगा कि नहीं होगा। देखिए रूल के अनुसार तो ये आप लोग का आ, जो आप लोग का गो और नो गो गेज टाइप का आप लोग का यूज किया जाता है, इसमें मस्ट not pass, पास नहीं होना चाहिए, लेकिन इसका भी कंडीशन होता है। तो देखते हैं, चलिए कंडीशन थोड़ा समझा दे रहे हैं। तो यहीं पर जैसे कि आप लोग जी जो भी फ्रेंड्स आप लोग का आर ओ डिपो में कर रहे हैं या आप लोग का सिक लाइन में कर रहे हैं, उन लोग को पता होगा। तो क्लोज कंडीशन में उसका गेजिंग करना है, तो आप लोग जो काउंटर गेज नंबर आप लोग का 1 पहले यूज करते हैं, उसके बाद 2 करते हैं। तो 1 करते हुए क्या होता है, तो नकल क्लोज कंडीशन में है, तो आप लोग क्या करेंगे, जो कंटूर गेज नंबर 1 को आप लोग अप्लाई करेंगे। तो ये अप्लाई करने से ये क्या होना चाहिए, अगर ये अगर नहीं पास हुआ, ये काउंटर गेज नंबर 1 अगर नहीं पास हुआ, माने आप लोग का not passed तो यही कंडीशन में आप लोग का क्या होगा, नकल ओके कंडीशन में है। आप लोग का पास अगर काउंटर गेज नंबर वन पास नहीं कर रहा तो ओके है, अगर पास कर गया, ई पास, अगर पास कर गया तो यही कंडीशन में आप लोग का क्या होगा, यही कंडीशन में आप लोग चेंज कर दीजिए। क्या चेंज करेंगे, नकल को चेंज करेंगे। ये देखिए नकल चेंज कर दीजिए, उसके बाद नकल का पिन चेंज कर दीजिए। इसके बाद आप लोग लॉक को भी, सीबीसी जो लॉक होता है वो आप लोग का लॉक को भी चेंज कर दीजिए अगर आप लोग का कॉन्टूर गेज नंबर वन पास कर गया तो। नेक्स्ट चलते हैं कंडीशन आप लोग का कॉन्टूर गेज नंबर आप लोग का टू। देखिए यहीं पर अगर देखिए कि आप लोग का पूछ रहा है कि ई उसके बाद क्या अप्लाई करेंगे, काउंटर आप लोग काउंटर गेज नंबर टू अप्लाई कीजिए। तो if gauge आप लोग का काउंटर गेज अगर पास अगर माने नहीं करता है, if not pass, not passed, अगर पास नहीं कर रहा है मतलब आप लोग जो आ, न, आ, आप लोग का नकल यूज किए हैं, आप लोग नया नकल लगाए हैं, नकल पिन लॉक लगाए हैं, सब ओके है। अगर पास कर गया, इफ पास, अगर काउंटर गेज नंबर पास कर गया इसके बावजूद भी, तो इसमें क्या होगा, आप लोग का सीबीसी को ही चेंज कर दीजिए, इसमें नया सीबीसी लगा दीजिए। आप लोग का गार्ड आर्म वगैरह फैल गया होगा जिसके चलते आप लोग का काउंटर गेज टू भी आप लोग का पास हो जा रहा है, तो यही कंडीशन में सीबीसी को ही डायरेक्ट चेंज करना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका आंसर आप लोग दीजिए क्या होगा, काउंटर गेज आप लोग का पास करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसको कमेंट्स में ज़रूर बताइए। If emergency application the brake cylinder pressure rises from zero point three zero, sorry zero to three point six K G per centimetre square. ये देखिए इमरजेंसी ब्रेकिंग आप लोग यूज कर दिए। जब भी आप लोग वन पॉइंट फाइव के जी या इससे अगर एबव वन पॉइंट फाइव के जी या इससे ज़्यादा अगर प्रेशर ड्रॉप करते हैं तो उसको इमरजेंसी ब्रेकिंग बोला जाता है। आप लोग का उसको इमरजेंसी ब्रेकिंग बोल के बोला जाता है। तो यहीं पर पूछ रहा है इमरजेंसी ब्रेक, ब्रेक यूज कर दिए हैं आप लोग, बी प्रेशर ड्रॉप कर दिए हैं, तो यहीं पर पूछ रहा है ब्रेक सिलेंडर जो फिलिंग होगा, ब्रेक सिलेंडर जो प्रेशर जाएगा जीरो से three point six K G per centimetre square, ये कितना टाइम में जाएगा। तो ये इनडायरेक्टली आप लोग को क्या पूछा है, एप्लीकेशन टाइम पूछा है, जो कि आप लोग का तीन से पाँच सेकंड हो जाएगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। The rate of air leakage in single car testing should not be more than. जब भी आप लोग सिंगल कार टेस्ट करते हैं तो आप लोग कमेंट्स में बताइए कि आप लोग कब सिंगल कार टेस्ट करते हैं। तो जब भी सिंगल कार टेस्ट करते हैं तो इसमें लीकेज जो रेट पूछ रहा है कितने से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये कोचिंग के लिए पूछा है। तो यहीं पर ऑप्शन सी के साथ चलिए, zero point two K G per centimetre square per minute. एक मिनट में zero point two K G पर सेंटीमीटर स्क्वायर प्रेशर से ज़्यादा नहीं लीकेज होना चाहिए। जब भी आप लोग एस सी टी आर करते हैं, एस सी टी आर मतलब सिंगल कार टेस्ट रिग आप लोग का जो करते हैं, सिंगल कार टेस्टिंग जो करते हैं, इसमें आप लोग का क्या 0.2 के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर पर मिनट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो आप लोग ऑप्शन 84 का सी के साथ चलिए। इसी हिसाब से फ्रेंड्स गुड्स में बताइए, अगर सिंगल वागन टेस्ट रिग करें, एस डब्ल्यू टी आर कर रहे हैं, एस डब्ल्यू टी आर कर रहे हैं, तो इसमें लीकेज रेट क्या है, किस, कितना लीकेज से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ये आप लोग कमेंट्स में बताइए। What is the codal life of tank wagon, ये देखिए टैंक वागन का आप लोग कोडाल लाइफ बताइए। तो टैंक वागन का कोडाल लाइफ फोर्टी इयर्स था, शायद अभी फोर्टी फाइव इयर्स हो गया ना क्या, देखिए उसको थोड़ा कमेंट्स में बताइए आप लोग का। तो यहीं पर जैसे कि लग रहा है कि आप लोग का आ, ये ऑल आर रॉन्ग हो जाएगा, ये हो जाएगा आप लोग का ऑल आर रॉन्ग हो जाएगा। ये आप लोग का फोर्टी इयर्स आप लोग का कोडाल लाइफ है टैंक वागन का, तो इसको थोड़ा आप लोग वेरीफाई कर लीजिए क्या होगा। लेकिन जैसे कि <clears throat> अगर कोई चेंजेस नहीं हुआ तो फोर्टी इयर्स था ही था, आप लोग इसे कमेंट्स में बताइए। तो इसी हिसाब से आप लोग का ये ऑल आर रॉन्ग हो जाएगा, जेहेतु आप लोग का टैंक वागन का कोडाल लाइफ फोर्टी इयर्स है। नेक्स्ट चलते हैं। The colour of BPC of CC rake, ये देखिए CC rake close circuit rake, इसमें बीपीसी का कलर पूछ रहा है, तो ये आप लोग का येलो कलर हो जाएगा। लेकिन जेहेतु अभी ऑनलाइन बीपीसी आप लोग का नि-, निकल रहा है, आप लोग का गुड्स में एफएमएम में आप लोग का बीपीसी निकल रहा है, freight manage maintenance, freight maintenance management system में निकल रहा है, इसमें आप लोग का सब बीपीसी का कलर वाइट ही होता है। लेकिन आप लोग जो क्वेश्चन पुराना पैटर्न है उसी के अनुसार येलो लीजिए और येलो ही आप लोग का सही आंसर है। Permissible variation in wheel dia of same casing of bogie of a wagon in how many mm। ये देखिए आप लोग का जब भी व्हील चेंज करते हैं तो परमिसिबल वेरिएशन व्हील डाया में कितना होना चाहिए, वो भी सेम केसन ऑफ बोगी में पूछा है। तो सेम केसन ऑफ बोगी में क्या होता है, थर्टीन एम एम होता है। रिपीटेड क्वेश्चन है, ये सब गलती नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स। तो आप लोग के लिए क्वेश्चन है कि आप लोग का सेम एक्सेल में गुड्स का केस में, गुड्स का केस में आप लोग का सेम एक्सेल में, सेम एक्सेल इसमें कितना होगा सेम एक्सेल में, और सेम वागन में, सेम वागन में, ये दो क्वेश्चन आप लोग के लिए है, जरूर कमेंट्स में बताइए फ्रेंड्स।
What is the gross clearance of A class ODC? A class ODC पूछा है, जैसे कि आप लोग ओडीसी जानते हैं ओवर डायमेंशनल कंसाइनमेंट होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ज़रूर इसको आप लोग याद रखिए। A class, B class, C class ODC के बारे में पढ़िए, इससे भी रिपीटेड क्वेश्चन सब आ रहा है। तो यहीं पर पूछ रहा है एक तो ग्रॉस क्लियरेंस, एक तो नेट क्लियरेंस रहता है, वो भी आप लोग पढ़िए। तो यहीं पर ग्रॉस क्लियरेंस पूछ रहा है, what is the gross clearance of A class ODC. A class ODC में ग्रॉस क्लियरेंस किसको बोलते हैं, इसका कितना आप लोग क्लियरेंस होना चाहिए, ये जानना जरूरी है आप लोग को। तो यहीं पर ग्रॉस क्लियरेंस अभी तक के लिए देख लीजिए कि ए क्लास ओडीसी में आप लोग का कितना होता है, तो इसमें आप लोग का नौ इंच होता है, याद रखिए। During the air brake test of the rake which hose pipe should be connected first. ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है, जब भी एयर ब्रेक टेस्ट करते हैं तो यहीं पर पूछ रहा है कि आप लोग का कौन सा एयर हॉस पाइप को, बीपी का एयर हॉस पाइप या एफपी का एयर हॉस पाइप, किसको पहले कनेक्ट करेंगे। तो इसमें आप लोग का एयर हॉस पाइप जो कनेक्ट करना है, एनी हॉस पाइप कोई भी आप लोग पहले जोड़ सकते हैं आप लोग के सुविधा के अनुसार, ये आप लोग जोड़िए तो आप लोग 89 का हो जाएगा friends, any of the above C हो जाएगा। लेकिन जब भी आप लोग एल एच बी रेक अगर इसको रेडी कर रहे हैं, आप लोग का स्टेशन में आप लोग का प्लेसमेंट हो गया एल एच बी रेक, उसमें आप लोग का लोको लग गया है, उसके बाद आप जब भी उसको रेडी करेंगे, जब आप लोग का पूरा एल एच बी रेक को रेडी करना है तो फ्रेंड्स पहले आप लोग इंजन लग गया है, आप लोग का प्रेशर बिल्डअप हो गया है इंजन में, एम आर प्रेशर आ गया है, उसके बाद लोको पायलट से संपर्क करके जब भी C N W staff pressure खोलते हैं, पहले एफ पी का करते हैं, एफ पी का प्रेशर पहले खोलते हैं। क्यों खोलते हैं उसमें भी रीज़न है, जेहेतु आप लोग का एफ पी का जो प्रेशर होता है आप लोग का क्या चीज़ के लिए यूज होता है, आप लोग का एपी का प्रेशर आप लोग का टॉयलेट के लिए यूज होता है, टॉयलेट पर्पज के लिए। उसके बाद आप लोग का एयर स्प्रिंग में होता है, तो जितना एयर टैंक है भरने में टाइम लगता है, इसीलिए एफपी पाइप को पहले खोला जाता है। जैसे ही एफपी का प्रेशर आप लोग का छः के जी या फाइव पॉइंट एट के जी आ जाता है, उसके बाद ही बीपी प्रेशर खोलिए, नहीं तो प्रैक्टिकली आप लोग जाके टेस्ट कीजिए, देखिए अगर एफपी का प्रेशर नहीं आया है आप बीपी खोल देंगे तो एफपी का प्रेशर वहीं पर ही रह जाएगा और आप लोग का लोको पायलट ये आप लोग का गार्ड साहब इसको कंटिन्यूटी करेंगे नहीं, गाड़ी मार खाएगा। ये प्रैक्टिकली आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए, तो यहीं पर आप लोग का एनी हॉस पाइप हो जाएगा। During service application the brake should apply. देखिए यहीं पर पूछ रहे हैं सर्विस एप्लीकेशन करेंगे, सर्विस एप्लीकेशन जैसे कि आप लोग एक से डेढ़ के जी सर्विस एप्लीकेशन आप लोग का जानते हैं मिनिमम रिडक्शन, उसके बाद सर्विस एप्लीकेशन, इसके बाद फुल सर्विस एप्लीकेशन, इसके बाद इमरजेंसी इमरजेंसी एप्लीकेशन। एक बार देख लीजिए आप लोग का जीरो पॉइंट फाइव से आप लोग का जीरो पॉइंट एट है, ये देखिए ये हो जाता है आप लोग का मिनिमम आप लोग का रिडक्शन होता है मिनिमम। उसके बाद जीरो पॉइंट एट से आप लोग का जीरो पॉइंट वन ये सर्विस एप्लीकेशन। उसके बाद आप लोग का एक से डेढ़ के जी फुल सर्विस एप्लीकेशन और वन पॉइंट फाइव से आप लोग का जो भी ज़्यादा होगा वो हो जाता है इमरजेंसी एप्लीकेशन। इसको याद रखिए फ्रेंड्स। तो यहीं पर आप लोग का क्वेश्चन है सर्विस एप्लीकेशन में ब्रेक शुड अप्लाई, ब्रेक कब अप्लाई हो जाना चाहिए, तीन से पाँच सेकंड में अप्लाई हो जाना चाहिए। तो रिलीज कितना में हो जाना चाहिए आप लोग इसे कमेंट्स में बताइए। ये आप लोग का कोचिंग के लिए क्वेश्चन है, तो ब्रेक रिलीजिंग टाइम जरूर मेंशन करिए, ब्रेक रिलीज कितना सेकंड में हो जाना चाहिए। तो आप लोग का नाइन्टी का आप लोग चलिए सी के साथ चलिए। नेक्स्ट चलते हैं। When emergency pull box pulled from inside the coach, ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है कि जब भी हम लोग emergency pull pull box pull करेंगे, एल एच बी कोच के आप लोग का क्वेश्चन है, अंदर से जब भी हम लोग पुल कर देंगे तो क्या होगा, यहीं पर आप लोग का क्या होगा फ्रेंड्स, यहीं पर द एयर प्रेशर ड्रॉप हो जाएगा। यहीं पर आप लोग का एयर प्रेशर ड्रॉप हो जाएगा और आप लोग का पूरा क्या ब्रेक लग जाएगा, गाड़ी रुक जाएगा। ये आप लोग जानते हैं चेन पुल करने से क्या होता है, प्रेशर ड्रॉप होता है, बीपी प्रेशर ड्रॉप होता है। Principal application of brake accelerator, देखिए ब्रेक एक्सीलेटर जो इसका प्रिंसिपल एप्लीकेशन पूछ रहा है, ये क्या होता है, इमरजेंसी, इमरजेंसी ब्रेकिंग होता है। Emergency braking in each coach of the rake, जब भी ब्रेक एक्सीलेटर आप लोग का एक्चुएट्स होता है मतलब इमरजेंसी ब्रेकिंग, इसी में ही आप लोग का ब्रेक एक्सीलेटर आप लोग का एक्टिवेट हो जाता है। तो यहीं पर आप लोग का आंसर हो जाएगा emergency braking in each coach of the rake. What do the riding index measure, ये देखिए राइडिंग इंडेक्स क्या मेजर करता है, स्पीड मेजर नहीं करता है, वेट भी मेजर नहीं करता है, डिस्प्लेसमेंट भी मेजर नहीं करता है, ऑल आर रॉन्ग हो जाएगा। ये किसको मेजर करता है, आप लोग का कंफर्टनेस को, कंफर्टनेस जो आप लोग का कंफर्टनेस होता है इससे पता चलता है राइडिंग इंडेक्स से। तो एक सिंपल नंबर होता है, इसका कोई यूनिट रहता नहीं, कोई एकक रहता नहीं, याद रखिए। The correct action of axle box filling by manually, देखिए जो एक्सेल बॉक्स फिलिंग करेंगे, एक्सेल बॉक्स का आप लोग टेम्परेचर लेंगे तो इसमें करेक्ट एक्शन क्या होगा, ये देखिए ऑप्शन पहले पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आप लोग इसका आंसर दीजिएगा क्या हो सकता है। Hold the bare hand on the axle box for five minutes, ये देखिए पाँच मिनट के लिए आप लोग का बेयर हैंड में उसको पकड़िए पूछ रहा है, देखिए ये देखिए ऑप्शन हो गया। Hold the bare hand on the axle box for some times, कुछ टाइम के लिए इसको आप लोग होल्ड कीजिए। यहीं पर पूछ रहा है instant touching of axle box by bare hand, ये देखिए ये पूछ रहा है ऑल ऑफ the above, तो 94 का आप लोग आंसर दीजिए क्या हो सकता है फ्रेंड्स। 94 का आप लोग कमेंट्स में बताइए क्या हो सकता है, करेक्ट एक्शन क्या है, इसको आप लोग कमेंट्स में बताइए।
If, if primary spring of an axle box is weak it can be identified by. ये देखिए प्राइमरी स्प्रिंग अगर आप लोग का क्या कमज़ोर है, if primary spring of an axle box, axle box का आप लोग देखिए प्राइमरी स्प्रिंग अगर वीक है तो इसमें कैसे ये आइडेंटिफाई होगा, कैसे आप लोग को मालूम पड़ेगा। तो इसको मालूम करने के लिए क्या कर सकते हैं आप लोग, तो measuring the deflection of primary damper. ये देखिए प्राइमरी डैम्पर का जो डिफ्लेक्शन है उसको देख के पता ल-, आप लोग लगाएँगे कि आप लोग का प्राइमरी स्प्रिंग आप लोग का वीक है ना क्या है, उससे पता चल जाएगा। तो इसका सही आंसर होगा क्या होगा, measuring the deflection of primary damper. Primary shock absorber या प्राइमरी डैम्पर का डिफ्लेक्शन को देखेंगे, इससे पता चल जाएगा स्प्रिंग का condition. In case of grease oozing can be seen from, grease oozing हो जा रहा है तो कैसे देखेंगे फ्रेंड्स इसको, तो इसको देखने के लिए क्या करेंगे, at front sealing ring of the bearing, bearing का जो फ्रंट सीलिंग होता है इससे ही ग्रीस ओजिंग होके ग्रीस निकल जाता है। तो ये आप लोग का क्या होगा, at the front sealing ring, front sealing ring से ही ग्रीस निकलेगा। इससे पता चलेगा कि ग्रीस ओजिंग हो रहा है, ग्रीस निकल जा रहा है। यही कंडीशन में क्या करना पड़ता है, कोच को या आप लोग का जो वागन जो भी बोलते हैं उसी हिसाब से आप लोग का उसको, अ, प्रोसीजर के अनुसार उसका नेक्स्ट कार्रवाई डिटैचमेंट किया, डिटैचमेंट किया जाता है। याद रखिए ग्रीस ओजिंग का भी ये <clears throat> क्वेश्चन आ रहा है, इसको भी याद रखिए। What is mean by anti climbing, ये देखिए एंटी क्लाइंबिंग जो फीचर सब दिया गया है कि जैसे कि आप लोग का एक्सीडेंट के द्वारा, एक्सीडेंट जब भी दुर्घटना हो जाता है तो एक कोच, एक कोच के ऊपर चढ़ ना जाए, इसीलिए आप लोग का जो, अ, A R S type C B C में एंटी क्लाइंबिंग फीचर सब दिया गया है। तो यहीं पर क्या होगा फ्रेंड्स, तो 97 का आप लोग ऑप्शन देखिए, उसके आंसर आप लोग आंसर दीजिए कि protection against climbing of one coach to another coach in case of accident. आप लोग का ऑप्शन ए के साथ चलिए। Charging time of C R, control reservoir कितना आप लोग का टाइम में चार्जिंग हो जाता है, भर जाता है, तो इसके लिए आप लोग का 160 सेकेंड लगता है पूरा टैंक भरने के लिए, चार्जिंग होने के लिए। आप लोग का सी आर को याद रखें, 98 का बी हो जाएगा। How many brake cylinders are provided in L H B coach, ये देखिए एल एच बी कोच में आप लोग का ब्रेक सिलेंडर पूछा है, जो कि यहीं पर, अ, कोई भी होगा नहीं, ये एल एच बी कोच के लिए पूछा है। जैसे कि आप लोग सब जानते हैं इस एल एच बी कोच में रिपीटेड क्वेश्चन है, कितना संख्या में आप लोग का ब्रेक सिलेंडर लगता है।
Under which schedule in single car test carried out. Single car test कब होता है? सिंगल कार टेस्ट ये देखिए अभी तो सी शेड्यूल रहा नहीं, ए शेड्यूल में होता नहीं, बी शेड्यूल में होता नहीं, तो यहीं पर नॉन ऑफ the above हो जाएगा। आप लोग का जो एस सी टी आर होता है, जैसे कि ऊपर भी बताए हैं एस सी टी आर होता है, तो एस सी टी आर आप लोग का कब होता है? तो एस सी टी आर जो होता है ये भी बताए हैं, बार बार बता रहे हैं, ये आप लोग का होगा आयोज के दौरान होगा, आयोज के दौरान होगा, पीओच में भी होगा, पीओच जब जाएगा कोच वर्कशॉप को तब भी होगा, या किसी कारण से अगर कोच तो सीख हुआ है, सीख हुआ है तो इसको अगर हम लोग फीड देंगे तो फीड देने के लिए इसको आप लोग का जैसे भी S C T R test से ये गुजरना पड़ेगा, एस सी टी आर करके ही इसको फाइनल हम लोग एयर ब्रेक का फीड देंगे। तो यही आप लोग का तीन कंडीशन में क्या होता है, ये आप लोग का एस सी टी आर होता है, सिंगल कार टेस्ट रिग होता है। चलिए आप लोग का राजभाषा का क्वेश्चन आ गया, इसको देखते हैं क्या है। According to official language rule Tamil Nadu falls under which region. ये देखिए आधिकारिक भाषा नियमों के अनुसार तमिलनाडु किस क्षेत्र में आता है? ये आता है तमिलनाडु, तमिलनाडु सी रीजन में, ग क्षेत्र में आता है। How many language should rubber stamp be in. ये देखिए यहीं पर रबर स्टाम्प का पूछ रहा है, रबर स्टाम्प में जैसे कि द्विभाषी आप लोग का हिंदी और इंग्लिश में रहना चाहिए, तो ये आप लोग का ऑप्शन क्या होगा? हाउ मेनी लैंग्वेज पूछा है, दो भाषा रहेगा, हिंदी रहेगा, उसके बाद अंग्रेजी रहेगा। तो आप लोग का 102 का 20 के चल चलिए बाईलिंगुअल रहेगा, द्विभाषी रहेगा। After how many months should be divisional official language implementation committee meeting held. ये देखिए D O L I C divisional language implementation committee का मीटिंग पूछ रहा है, तो ये ए, कितना ये में होता है, कितना अवधि में होता है, तो ये आप लोग का ये देखिए ये आंसर हो जाएगा आप लोग का तीन महीना में, माने क्वार्टरली एक बार होगा, तीन महीना में एक बार होता है आप लोग का D O L I C, D O L I C का मीटिंग होता है। तो आप लोग के लिए क्वेश्चन है T O L I C, T O L I C का ये भी क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। Town official language implementation committee का मीटिंग कब होता है, इसका पीरियोडिसिटी क्या है, इसको कमेंट्स में ज़रूर बताइए friends. How many Hindi courses are prescribed for central government employee. केंद्र सरकार के कर्मचारी के लिए कितने हिंदी पाठ्यक्रम निर्धारित है? ये देखिए आप लोग का तीन पाठ्यक्रम निर्धारित है, जैसे कि आप लोग का प्रबोध हो गया, प्रबोध ये पहला है, इसके बाद आप लोग का प्रवीण हो गया, प्रवीण, उसके बाद प्राज्ञ। जो आप लोग का तीन कोर्स रहता है, पहला कोर्स होता है एलिमेंट जो प्रिलिमिनरी कोर्स होता है आप लोग का फर्स्ट जो एलिमेंट्री कोर्स जो है ये पहला प्रारंभिक कोर्स है, फर्स्ट ये प्रबोध होगा, इसके बाद प्रवीण होगा, उसके बाद प्रज्ञा जो होता है फाइनल कोर्स होता है। तो तीन कोर्स सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के लिए ये आप लोग का प्रेस्क्राइब किया गया है। When Hindi day is celebrated every year, हर साल हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? चौदह सितंबर को। तो आप लोग के लिए क्वेश्चन है वर्ल्ड हिंदी हिंदी डे ये भी आ रहा है, तो इसको बताइए कमेंट्स में कब इसको पालन किया जाता है, विश्व हिंदी दिवस। Who is the chairman of central Hindi Samiti, ये देखिए केंद्रीय हिंदी समिति का अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री जी होते हैं। तो इसी हिसाब से संसदीय राजभाषा समिति का अध्यक्ष कौन होंगे, ये कमेंट्स में बताइए आप लोग। Who is the chairman of the divisional official language implementation committee, ये देखिए डी ओ एल एस सी का, डी ओ एल एस सी का चेयरमैन कौन होंगे? डी आर एम साहब होंगे, डिवीजन में है इसलिए डी आर एम होंगे, जोन में होने से कौन होंगे? जी एम साहब होंगे। Which is the elementary Hindi course prescribe of central government employee, ये देखिए प्रारंभिक कोर्स पूछा है, केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए निर्धारित प्राथमिक हिंदी पाठ्यक्रम कौन सा है? ये क्या होगा आप लोग का, जैसे बताएं प्रबोध है, फाइनल क्या है, ये देखिए फाइनल प्राज्ञ है, final course. When was official language rule passed, राजभाषा नियम कब पारित किया गया था? राजभाषा नियम पूछ रहा है, देखिए राजभाषा नियम अधिनियम और दोनों में डिफरेंस है, उसी हिसाब से आप लोग, अ, उसको आंसर दीजिए। तो ये हो जाएगा आप लोग का 1976 हो जाएगा, राजभाषा नियम उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित हुआ था, याद रखिए। नेक्स्ट चलते हैं, according to the official language rule Andaman and Nicobar island falls under which region. राजभाषा नियम के अनुसार अंडमान और निकोबार द्वीप समूह किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? ये हो जाएगा आप लोग का ये रीजन, ये भी क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन है। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। तो आप लोग बढ़िया से वीडियो देखिए, जानने का, सीखने का कोशिश कीजिए। कहीं भी कमेंट्स आप लोग कहीं की भी गलत हो रहा तो कमेंट्स में ज़रूर बताइए। तो आप लोग जितना प्रिपरेशन ज़्यादा करेंगे, जितना ज़्यादा वीडियो देखेंगे, उतना ही आप लोग का प्रैक्टिस होगा, तो रिवीजन होगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। और अभी तक जो भी फ्रेंड्स आप नहीं जुड़े हैं जल्द से जल्द जुड़ जाइए। तो आप लोग जितना लाइक्स मिलेगा इतना ही मोटिवेशन मिलेगा हम लोगों के बनाने के लिए, वीडियो बनाने के लिए। चलो फ्रेंड्स मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, जय जगन्नाथ।